दिल्ली में मानसिक रूप से बीमार बच्चों के लिए चल रही सरकारी शेल्टर होम्स में पिछले महीने अचानक मौतों में इजाफा का मुद्दा गर्मा रहा है। दिल्ली सरकार की मंत्री आतिशी ने पूरे मामले की मजिस्ट्रेट जांच 48 घंटे के भीतर रिपोर्ट सौंपने का आदेश दिया है। उस सभी नेताओं और जनप्रतिनिधियों को संविधान की प्रस्तावना पढ़नी चाहिए, जिसमें एक जान की कीमत दुनिया की सबसे कीमती चीजों से भी ज्यादा है। दिल्ली के सरकारी शेल्टर होम में क्यों हो रही है मौतें? क्यों दिल्ली में स्वास्थ्य मंत्री है चुप? दिल्ली में आप और भाजपा के बीच कब तक चलेगा चूहे बिल्ली का खेल? जब पहले ही दिल्ली एलजी को सब पता था तो अब तक क्यों नहीं हुई कार्रवाई? और भी जानेंगे बहुत कुछ आज के अपने शो में। नमस्कार, मैं काजोल नारायण, आप देख रहे हैं भारत एट 9। दिल्ली में मानसिक रूप से बीमार बच्चों के लिए चल रही सरकारी शेल्टर होम्स में पिछले महीने अचानक मौतों में इजाफा का मुद्दा गर्मा रहा है। दिल्ली सरकार के आशा किरण शेल्टर होम में जुलाई में 14 बच्चों की मौत के बाद हड़कंप मच गया। दिल्ली सरकार की मंत्री आतिशी ने पूरे मामले की मजिस्ट्रेट जांच 48 घंटे के भीतर रिपोर्ट सौंपने का आदेश दिया है। दूसरी तरफ बीजेपी ने इसे लेकर दिल्ली सरकार और आम आदमी पार्टी पर हमला बोला। बीजेपी महिला मोर्चा की उपाध्यक्ष रेखा गुप्ता ने आरोप लगाया है कि शेल्टर होम्स में बच्चों को गंदा पानी दिया जा रहा है, उन्हें खाना नहीं दिया जा रहा और ना ही इलाज मुहैया कराया जा रहा है। रेखा गुप्ता ने जुलाई में 17 बच्चों की मौत का दावा करते हुए आरोप लगाया कि सच छिपाने के लिए शेल्टर होम्स में किसी को जाने नहीं दिया जा रहा। मामले को तूल पकड़ता देख दिल्ली के मंत्री आतिशी ने आशा किरण शेल्टर होम्स में हुई कई मौतों की मजिस्ट्रेट जांच के आदेश दिए हैं। दिल्ली सरकार की एक प्रेस रिलीज के मुताबिक मंत्री की तरफ से दिए गए आदेश में लापरवाह अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई करने और भविष्य में ऐसी घटनाओं को रोकने के उपाय सुझाने को कहा गया है। एक बयान में कहा गया कि एसीएस राजस्व को तुरंत पूरे मामले की मजिस्ट्रेट जांच शुरू करने और 48 घंटे के भीतर रिपोर्ट सौंपने का निर्देश दिया जाता है। इसमें आगे कहा गया कि आशा किरण शेल्टर होम्स में हुई 14 मौतें स्वास्थ्य समस्याओं कुपोषण के कारण हुई है, क्योंकि बच्चों को जरूरी सुविधाएं नहीं मिल रही थी। दिल्ली सरकार की तरफ से जारी बयान में कहा गया है कि दिल्ली जैसे महानगर में ऐसी बुरी खबर सुनकर बहुत धक्का लगा और ये सच पाया गया तो हम इस तरह की चूक बर्दाश्त नहीं कर सकते। ये एक बहुत ही गंभीर मुद्दा है और इसकी गहन जांच की जानी चाहिए ताकि सभी ऐसे शेल्टर होम्स की स्थिति में सुधार के लिए, पूरी व्यवस्था में सुधार के लिए कड़े कदम उठाए जा सकें और कैदियों को बेहतर सुविधाएं प्रदान की जा सकें।
खबर सामने आई है कि जुलाई के महीने में Asha Kiran home for intellectually challenged persons में 14 डेथ्स हुई हैं। इसमें से 13 एडल्ट्स हैं और एक माइनर है। इन 14 डेथ्स की पोस्टमार्टम रिपोर्ट्स अभी अवेटेड हैं, लेकिन इनमें से जो 14 डेथ्स हुई हैं उसमें से जो कई इंटेलेक्चुअली चैलेंज्ड पर्सन्स हैं उनको मल्टीपल कोमॉर्बिडिटीज भी थी।
लेकिन ऐसी 14 डेथ्स एक महीने के अंदर अंदर होना बहुत ही गंभीर, बहुत ही सीरियस मैटर है। और इन डेथ्स में इंक्वायर करने के लिए जैसे ही ये खबर आई, तुरंत एक मैजिस्टीरियल इंक्वायरी इंस्टीट्यूट कर दी गई है। 24 घंटे के अंदर अंदर प्रिलिमिनरी इंक्वायरी रिपोर्ट, जो मैजिस्टीरियल इंक्वायरी है उसकी डेडलाइन दी गई है। अगर इस मैजिस्टीरियल इंक्वायरी में किसी भी अफसर की, चाहे वो सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट का हो, चाहे वो हेल्थ डिपार्टमेंट का हो, चाहे वो डॉक्टर हो, चाहे वो नर्स हो, चाहे वो केयर गिवर हो, चाहे वो एडमिनिस्ट्रेटर हो, अगर किसी भी अफसर की लापरवाही निकलती है तो उन पर सख्त से सख्त कार्रवाई करी जाएगी।
इस मुद्दे पर भारतीय जनता पार्टी ने दिल्ली सरकार और आम आदमी पार्टी के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। भाजपा प्रवक्ता शहजाद पूनावाला ने दिल्ली सरकार पर हमला बोलते हुए कहा कि दिल्ली सरकार लोगों के स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ कर रही है। दिल्ली सरकार जेल से ऑपरेट की जा रही है। ये लोगों की मृत्यु नहीं बल्कि सुनियोजित तरीके से की गई हत्या है।
तो मानसिक रूप से ज़्यादा मदद की आवश्यकता होती है और उनके लिए एक खास व्यवस्था के तहत ये शेल्टर होम तैयार किए गए हैं। 27 मृत्यु पिछले कुछ महीनों में हुई है और इसका कारण जो अभी पता चल रहा है वो है गंदा पानी, उनको इन्फेक्शन हुआ, ट्यूबरकुलोसिस हुआ, उसके अलावा निमोनिया हुआ। इस प्रकार की अनेक खबरें मीडिया में चल रही हैं। एसडीएम बताते हैं कि वहां पर गंदा पानी भी कारण हो सकता है। सवाल यह बनता है कि ये किसकी लापरवाही है? ये आपराधिक लापरवाही आम आदमी पार्टी की सरकार की है, क्योंकि इस पूरे शेल्टर होम को चलाने का काम उनका है। इतने करोड़ों रुपए जो खर्च किए जाते हैं वो आखिरकार जाते कहाँ हैं? इसका मतलब कि कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार भी हुआ है और कहीं ना कहीं आपराधिक लापरवाही भी रही है, जिसके चलते आज ये 27 लोगों की जान गई है।
आशा की राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रेखा गुप्ता ने कहा कि आशा किरण दिल्ली सरकार की यूनिट है, जहां दिव्यांग लोगों को रखा जाता है। उनकी देखभाल के नाम पर ये शेल्टर चल रहा है, परंतु इस शेल्टर में लगातार मौतें हो रही हैं। इस साल अब तक 27 बच्चों की मौत हो चुकी है। जुलाई महीने में ही हमारी जानकारी के मुताबिक 17 बच्चों की मौत हो चुकी है। बस 13 मौतें बताई जा रही है, लेकिन हकीकत कुछ और है। कारण प्रशासन नहीं बता रहा। एसडीएम की इंक्वायरी क्या कुछ कर रही है, कुछ पता नहीं चल रहा है। खुद गेट बंद करके सभी अधिकारी बैठे हैं, किसी को अंदर जाने नहीं दिया जा रहा। हम सामाजिक लोग हैं, जनप्रतिनिधि हैं, हमें तक अंदर नहीं जाने दिया जा रहा है। हमें जानकारी मिली है कि बच्चों को गंदा पानी दिया जा रहा है, उन्हें भोजन नहीं मिलता, उन्हें अनाज नहीं मिलता और आखिरकार अस्पताल में दम तोड़ रहे हैं बच्चे। दोषी अधिकारियों के खिलाफ हत्या का केस चलना चाहिए। इन सब के बीच राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष रेखा शर्मा ने शेल्टर होम्स में मौतों के लिए आप सरकार को जिम्मेदार ठहराया और दिल्ली की मंत्री आतिशी से घटना की जिम्मेदारी लेने की मांग की है।
रेखा शर्मा ने कहा कि दिल्ली सरकार की ओर से संचालित शेल्टर होम्स निर्दोष लोगों के लिए मौत का जाल बन गया है। एनसीडब्ल्यू चीफ ने आगे कहा कि 250 लोगों की क्षमता वाले आशा किरण में 450 लोगों को बिना उचित भोजन, पानी और दवा के रह रहे हैं। आतिशी को दूषित पानी के लिए जिम्मेदार ठहराया जाना चाहिए। दिल्ली सरकार द्वारा संचालित आशा किरण आश्रय गृह में मरने वाली ज्यादातर महिलाएं 40 साल से कम उम्र की थी। उन्होंने पूछा कि दिल्ली सरकार की लापरवाही की वजह से युवा लोगों की जान चली गई, इन मौतों के लिए कौन जिम्मेदार है? खाने में फंगस लगने और भुखमरी का दावा भी किया गया।
और इसमें सबसे ज्यादा प्राइमा फेशिया ये मिला है कि पानी एक तो कंटेमिनेटेड है, फिल्टर्स प्रॉपरली लगे नहीं हुए। अभी मैं किचन में होके आई हूँ, वहां पर भी फिल्टर नहीं है। पानी जो भी आ रहा है, जो भी बच्चों को पिला रहे हैं, और जितने लोगों की डायरिया से ज्यादातर अधिकतर डेथ हुई है, ये भी पाया गया है कि 4 घंटे के अंदर अंदर एक बच्चे की डेथ हुई है डायरिया होते ही।
इन सब घटनाक्रम के बीच दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री सौरभ ने दिल्ली एलजी के ऊपर गंभीर आरोप लगाए। उन्होंने कहा कि अगर आशा किरण शेल्टर होम्स में इतनी गड़बड़ी मिल रही थी तो 2 दिन से टीवी अखबार पर चल रहा है। एलजी साहब अफसरों पर कार्रवाई क्यों नहीं कर रहे? अभी तक सोशल वेलफेयर विभाग के सचिव तलवे और आशा किरण के प्रशासक राहुल अग्रवाल को सस्पेंड क्यों नहीं किया गया? अब ऐसे में सवाल ये उठता है कि इन आशा किरण में हो रही मौतों का असली जिम्मेदार कौन है? क्या आरोपों और प्रत्यारोपों के बीच लोग मरते रहेंगे? दिल्ली को बेहतरीन स्वास्थ्य व्यवस्था देने का यही वादा क्या दिल्ली सरकार ने पूरा किया? इस घटना में बेबस कौन, जनता, दिल्ली सरकार या केंद्र सरकार? जब हमें शांति की तलाश होती है तो हम अक्सर हाथ बांध कर बैठ जाते हैं। आज इस घटना पर हम सब शांत हैं, लेकिन इस प्रकार की शांति बहुत ही खतरनाक है। सरकार के लिए, लोगों के लिए, मानवता के लिए ये वक्त राजनीति का नहीं बल्कि राजधर्म का है, जो मानवता का है। उस सभी नेताओं और जनप्रतिनिधियों को संविधान की प्रस्तावना पढ़नी चाहिए, जिसमें एक जान की कीमत दुनिया की सबसे कीमती चीजों से भी ज्यादा है। और सबसे बड़ी बात यह है कि जनता को ये खुद समझना होगा कि वो कोई टिश्यू पेपर नहीं कि नेता हर 5 साल में एक बार आए और इस्तेमाल करके छोड़ दें। आज के लिए बस इतना ही। हम कल फिर मिलेंगे किसी नए प्रकरण के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। आप देखते रहिए News World India.